विधानसभा में जोरदार हंगामा होता है। नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा हाथ में कागज दिखाते हुए कहते हैं कि नीतीश कुमार के मंत्री इजराइल मंसूरी पर हत्या का एफआईआर दर्ज हुआ है और जब तक वो मंत्री रहेंगे तब तक कार्रवाई कैसे होगी, तब तक जांच निष्पक्ष तरीके से कैसे होगी और तब तक के लिए इजराइल मंसूरी को मंत्री पद से हटा दिया जाए। नीतीश कुमार विजय सिन्हा से बातचीत करते हैं, कहते हैं कि हम अपनी तरफ से देखेंगे, सरकार देखेगी। और इसके बाद की कहानी कही जा रही है कि राष्ट्रीय जनता दल के कोटे से मंत्री बने, मतलब कि तेजस्वी की पार्टी के नेता इजराइल मंसूरी को नीतीश कुमार अपने चेंबर में बुलाते हैं और चेंबर में बुलाकर बातचीत करते हैं। चेंबर में बुलाकर इजराइल मंसूरी से पूछते हैं कि आखिरकार इसमें आपका नाम कैसे जुड़ा। और इसके बाद से कहा जाता है कि नीतीश कुमार ने अपने चेंबर में इजराइल मंसूरी जो मंत्री हैं राजद कोटे से, उनकी क्लास लगाई। आगे हम आपको सब कुछ बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। विधानसभा में बजट सत्र शुरू हो चुका है। बजट सत्र के शुरू होते ही जमकर हंगामा हुआ। नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा अपनी सीट पर खड़े होते हैं। इसके बाद वहां पर जमकर हंगामा होता है। विजय सिन्हा हाथ में कागज लेकर कहते हैं कि इजराइल मंसूरी को मंत्री के पद से हटाया जाए क्योंकि उनका नाम जो है वो हत्या के मामले में आ चुका है। और इसके बाद से नीतीश कुमार खुद आश्वासन देते हैं कि गलत होगा तो कार्रवाई होगी। और इसके बाद की कहानी सुनिए कि नीतीश कुमार वहां से निकलते हैं, अपने चेंबर में जाकर बैठते हैं। अपने चेंबर में जब नीतीश कुमार जाते हैं तब तुरंत जो इजराइल मंसूरी है उनको तलब किया जाता है। इजराइल मंसूरी के पास संदेश जाता है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आपको अपने चेंबर में बुला रहे हैं। तुरंत इजराइल मंजूरी मंसूरी कुछ देर के अंदर ही नीतीश कुमार के चेंबर में जाते हैं और इसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इजराइल मंसूरी से पूछते हैं कि आखिरकार नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा जो कुछ कह रहे थे उसमें कितनी सच्चाई है। इजराइल मंसूरी वहां पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के चेंबर में जाकर मुख्यमंत्री को सफाई देते हैं। बताया जा रहा है कि इजराइल मंसूरी ने कहा कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा क्योंकि हमारी इसमें कोई गलती ही नहीं, हमारी इसमें कोई मिलीभगत है ही नहीं, हमारा इससे कुछ लेना देना है ही नहीं। और इसके बाद नीतीश कुमार के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने चेंबर में बुलाकर इजराइल मंसूरी से इस मुद्दे पर बातचीत की है। यह अपने आप में बड़ी खबर इसलिए है क्योंकि इजराइल मंसूरी राष्ट्रीय जनता दल के कोटे से मंत्री हैं। उनके ऊपर आज सदन में जमकर हंगामा होता है। कहा गया कि उनके ऊपर एफआईआर है, हत्या के मामले में एफआईआर है। और नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने कहा कि पुलिस जांच नहीं कर रही है, पुलिस कुछ कर नहीं पा रही है क्योंकि इजराइल मंसूरी के पास पावर है और इजराइल मंसूरी अभी मंत्री पद पर बने हुए हैं। और विपक्ष की तरफ से मांग की जाती है कि इजराइल मंसूरी को मंत्री पद से हटाइए। और इसके बाद नीतीश कुमार जो मुख्यमंत्री हैं वो खुद एक्शन में आ चुके हैं।
अब राष्ट्रीय जनता दल के यानी कि राजद के कोटे से मंत्री बने इजराइल मंसूरी के ऊपर नीतीश कुमार क्या कुछ करते हैं यह तो आगे आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल अगर विधानसभा की बात करें तो वहां पर भारतीय जनता पार्टी के तमाम विधायक वॉकआउट कर रहे हैं, वहां पर तमाम विधायक हंगामा कर रहे हैं। तमाम विधायक कह रहे हैं कि राजद कोटे से मंत्री इजराइल मंसूरी को मंत्री पद से तुरंत हटाइए। और वहां पर नीतीश कुमार अपने चैंबर में बुलाकर इजराइल मंसूरी से बातचीत करते हैं और कहा जा रहा है कि उस दौरान नीतीश कुमार अकेले नहीं थे, बल्कि वहां पर जमा खान जो एक और मुसलमान मंत्री हैं वो भी मौजूद थे और विजय चौधरी जो नीतीश कुमार के बेहद करीबी हैं वो भी मौजूद थे। अब फिलहाल आगे देखते रहिए कि राष्ट्रीय जनता दल के कोटे से जो मंत्री हैं, तेजस्वी की पार्टी के नेता हैं इजराइल मंसूरी, पहली दफा विधायक बने हैं। उस इसराइल इजराइल मंसूरी को लेकर क्या कुछ होता है, आगे जो भी तमाम जानकारी, जो भी नया अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप Janta Junction के साथ बने रहिए। फिलहाल आप क्या सोचते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।